नमस्कार मित्रों, मैं Niranjan Nirala from Niraala Numerology, आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज एक बहुत ही सुंदर टॉपिक और आपके काम की चीज़ें हैं जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। टॉपिक है काम बनते बनते रुक जाते हैं, काम में रुकावटें आ जा रही है, आप काम में लग रहे हैं, प्रयास काफ़ी कर रहे हैं, बट काम नहीं बन रहा है। ऐसा क्यों? क्या कुछ ऐसा करे जो आपके जो काम में जो विघ्न आ रही है, बनते बनते काम बन जा रहा है। आप देखेंगे वह सब काम हो ही गया है और द एंड में देखेंगे काम नहीं हो पाता। काफ़ी दुखी हो जाते होंगे, काफ़ी प्रयत्न करते होंगे, पूजा पाठ जब तक काफ़ी चीज़ों किया, बट एक बहुत ही सरल और सटीक चीज़ मैं आपको बताने जा रहा हूँ। अगर इस उपाय को आप करते हैं तो आपके उम्मीद है कि आपको काम बन जाएंगे। आपको करना क्या है और पहले समझेंगे कि ऐसा क्यों होता है, आखिर वजह क्या है। तो वजह के लिए क्या है, आप सभी समझेंगे कि कुछ चीज़ें निगेटिव चीज़ें होती है जो हमारे आसपास होती है। काफ़ी लोग ब्लैक मैजिक भी होता है, काफ़ी लोग आप लोग इसे नहीं मानते होंगे, काफ़ी लोग मानते होंगे, बट मैं तो इन चीज़ों को मानता हूँ। निगेटिव चीज़ें भी होती है जो इंसान को उसके कार्य में बाधा डालती है। निगेटिव चीज़ें के साथ साथ कभी-कभी आपकी ग्रह, आपकी ग्रह की जो दशा होती है ना, अगर कि ग्रह की दशा अगर बदलती है तो आपका दिशा बदल जाता है, अगर ग्रह अपनी दिशा बदलता है तो आपकी दशाएं चेंज हो जाती है। तो ये ग्रहों का भी प्रकोप पड़ता है, तो आप इस चीज़ को समझेंगे। आपको करना क्या है, हथेली पे जो है ना कुछ सामग्री लेना है। सामग्री क्या करना है, आपको थोड़ा सा एक चुटकी नमक, थोड़ी सी चीनी, सिर्फ एक चुटकी लेना है, इससे पकड़ेंगे, एक चुटकी इसमें नमक, एक चुटकी जो आपको जो है ना चीनी, एक लाल मिर्च खड़े वाली, साबुत लाल मिर्च आपको लेना है। तीसरी आपको है काले तिल एक चुटकी लेना है, सफ़ेद तिल वो भी एक चुटकी लेना है, और आपको पांच खड़े काली मिर्च के दाने, जिसे हम गोलकी बोलते हैं, काली मिर्च के दाने, वो भी खड़े वाले, टूटे हुए नहीं होने चाहिए, बिल्कुल साबुत वाले पांच दाने लेने हैं। अपने हथेली में रख लिए ये सारा सामग्री। आपको क्या करना है, इसे सात बार जो है ना अपने शरीर पर से वारना है, उतारना है। इसे बोलते हैं निगेटिव चीज़ों को अपने शरीर से आउट करना है, बाहर भगाना है। तो कैसे करेंगे सात बारी में? चार बारी जो आपको करना है वो पैर से नीचे से आप शुरू करेंगे, सर तक लाएंगे।
चार बारी, जैसे कि एक बार, दो बार, इसी प्रक्रिया को चार बार करना, पैर से सर तक लाना, ये हो गया क्लॉकवाइज। तीन बार आपको एंटी क्लॉक में करना है। एंटी क्लॉक मतलब कि सर से पाँव तक नीचे लाना है, यानी कि ऊपर से नीचे आना है तीन बार और नीचे से ऊपर चार बार। टोटल कितना हो गया? सात बार। सात बार आपने तो प्रक्रिया कर लिया। और ये जब प्रक्रिया करते हैं तो उस टाइम आपको एक मन में संकल्प बोलना है कि हे आप जिन्हें भी मानते हो, जिन भी देवी देवताओं, जिस भी धर्म के लोग हो, आप जिन्हें मानते हो, आपको यही प्रार्थना प्रे करना है कि हे परमात्मा, हे मेरे ईश्वर, मेरे अंदर की जो भी निगेटिव चीज़ें हैं वो सारा इस सामग्री के साथ बाहर चले जाए। हमारे जो भी काम में रुकावटें हो वो हमारा काम बनने लगे। हमारे जो भी विघ्न में आ रही है, काम बन नहीं रहा है, परमात्मा आप कृपा करो इन सारे सामग्रियों से, इसके माध्यम से मेरे सारे कार्य को आप सिद्ध कर दो, सारे कार्य को आप सफल करो। सिर्फ आपको एक संकल्प करना है और सात बार ये चीज़ों को आपको उतारना है। अब इस सामग्री को करना क्या है दोस्तों, इसमें एक और चीज़ समझेंगे कि जितने भी सामग्री आपको मैंने बताया ना, जैसे आप हवन करते हैं तो ये सामग्री लगती है, पूजा पाठ करते हैं तो ये सारे सामग्री का ज़रूरत होता है। अगर गृह प्रवेश कर रहे हैं, न्यू घर में या ओपनिंग करते हैं, वहाँ भी जाते हैं तो ये सारी सामग्रियों का ज़रूरत पड़ता है। तो मैं वैसे ही आपको कोई अलग सामग्री नहीं बताऊँ, बहुत ही सरल और सटीक सामग्री है। सिर्फ आपको इसको करना है। करना किस दिन है वो भी आप जानें। आपको क्या करना है, तीन दिन ही करना है। और कौन-कौन सा दिन करना है? सैटरडे, संडे और मंडे। ये आपको सप्ताह में तीन दिन करना है। किस दिन आप नोट कर लेंगे, सैटरडे, संडे और मंडे। और कितने बजे से करना है? संध्या पाँच बजे से। आपको जब भी करना है शाम को ही करना है, पाँच बजे से, और ज़्यादा सात बजे करो तो और अच्छा है। सात बजे से आपको ये प्रक्रिया करना है। लेकिन इसमें एक विशेष ध्यान रखेंगे, वो गलती नहीं करेंगे। काफ़ी लोग उससे गलती कर जाते हैं। इस प्रक्रिया को करते हुए आपके घर के फैमिली मेम्बर कोई भी ना देखे ना टोके। आप प्रक्रिया करें बिल्कुल एकदम अलग। अगर कोई फैमिली वालों को देखना नहीं है, किसी को भी नहीं देखना है, इसलिए नहीं देखना है कि आपके जितने भी निगेटिव चीज़ें हैं, आपके अंदर नकारात्मक शक्तियाँ हैं, अगर कोई देखता है तो सारा निगेटिव एनर्जी उनके ऊपर चला जाता है, उनके काम नहीं बनेंगे, उनके साथ समस्या आएगी। तो ऐसा आपको बिल्कुल नहीं करना है। इन चीज़ों को विशेष आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और <clears throat> दूसरी चीज़ आपको क्या करना है, जब ये सारा प्रक्रिया सात बार जब उतार लिए तो आपको इस सामग्री को आपके जो वॉशरूम है, टॉयलेट रूम है, उसमें आपको सारी सामग्री को डाल देना है, फ्लश डाल देना है और उसको फ्लश कर देना, बहा देना है, आउट। आउट मतलब आउट, आपकी सारी समस्याएँ वो फ्लश हो गई।
अब आप देखेंगे कि आपके जीवन में चेंजिंग आने लगे, आपकी जो काम में जो विघ्न थी वो कहीं न कहीं दूर होना स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन दोस्तों, मेरे सभी मित्रों, ये प्रक्रिया तीन दिन लगातार करनी है, शनिवार, रविवार और सोमवार। और अगर ये तीन दिन में अगर आपके कुछ रिजल्ट आते हैं तो कोशिश करें कि इस प्रक्रिया को चार से पाँच हफ्ते करना है। फोर टू फाइव वीक ये प्रक्रिया को आपको करना है। बस आप एकदम मन से पॉजिटिव वे से आप करो, आपकी काम पक्का होगी, हंड्रेड परसेंट होगी, एक विश्वास है। आप भी पूजा करते हो, सभी धर्म के लोग अपने अपने मानते हैं, आप किन्हीं भी देवी देवताओं धर्म को मानते हो, आपके भी आस्था है, आप भी भगवान से प्रार्थना करते हो मेरा काम ban jae, ये चीज़ करे। आपने काफ़ी प्रयत्न किया, कोशिश किया, काफ़ी मन्नतें मांगते हैं, प्रक्रिया करते हैं, बट एक बार इस प्रक्रिया को ज़रूर से ज़रूर अपनाएं और करें। अगर आपके काम बन जाते हैं दोस्तों तो साझा ज़रूर करेंगे। और इसमें आपको एक चीज़ और मैं बता रहा हूँ जो स्टार्टिंग में बताना भूल गया था, एक और आपको बताऊंगा मंत्रा, एक चैंटिंग, इसको बोलते हैं स्विच वर्ड। एक ऐसी स्विच वर्ड है जो जादुई जैसी काम करेगी, ठीक है। तो आप सभी बने रहेंगे। उस स्विच वर्ड का है, मैं आपको बताऊंगा उस स्विच वर्ड को आपको कैसे यूज करना। दोस्तों करना क्या है, आप इस प्रक्रिया को समझ गए हैं, इसे कैसे करना है। इस प्रक्रिया को तीन दिन करना है और सप्ताह में चार से पाँच बार करना है, चार से पाँच सप्ताह करना है। जब आपकी काम बन जाएंगे तो आप ज़रूर एक बार मुझे अपना अनुभव शेयर करेंगे। और आखिरी में आपको बता रहा हूँ आपको करना क्या है और कौन सा आपको स्विच वर्ड का इस्तेमाल करना है, ठीक है दोस्तों। स्विच वर्ड है, आप ध्यान से नोट कर लेंगे, आपके काम की चीज़ है, ठीक है। इस स्विच वर्ड का आप नोट करेंगे और ये बहुत ही पावरफुल है। ये सारी सामग्री के साथ ही आपको स्विच वर्ड चेंज करना, ठीक है। और दोस्तों जैसे ही जो है ना मैंने आपको जो बताया था, आप जो फ्लश कर दिए, टॉयलेट में गए फ्लश किए, वहाँ से आने के बाद पैर हाथ धो लीजिए। अगर आपको स्नान करने की, नहाने की अगर आपको है तो आप नहा करके कपड़े वगैरह चेंज करके आपको आन के बैठ जाना। फ्लश करके आपको नहा कर या कपड़े चेंज कर लेना, पैर हाथ धो के फिर आपको वापस अपने स्थान पर आ जाना। ये ज़रूर करेंगे दोस्तों। अब ये आपको चैंटिंग के बारे में बताते हैं, आपको चैंट क्या करना है, ठीक है। इस मंत्र को कितने बार करना है, बहुत ही सरल और सीधा मंत्र है। Wolf magic, wolf magic begin now. क्या करना है, वुल्फ मैजिक बिगिन नाउ। फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ, <clears throat> ध्यान से समझेंगे। Wolf magic begin now.
उल्फ मैजिक बिगिन नाउ. इस स्विच वर्ड को 45 टाइम आपको चेंज करना है। 45 बार इस मंत्र को, इन चीज़ों को आपको बोलना, उच्चारण करना। समझ गए हैं <clears throat> क्या उच्चारण करना है? उल्फ मैजिक बिगिन नाउ. बस दोस्तों 45 टाइम आपको इसको सिर्फ चेंज करना। अगर आप मैक्सिमम टाइम कर सकते हैं और बेटर है, बट मिनिमम 45 टाइम करना है। आप 108 बार भी कर सकते हैं, आप 2 या 3 बार भी दिन में 108 बार का 45 टाइम का आप रिपीट कर सकते हैं। आप इन चीज़ों को जितने भी हैबिट में लाएंगे, जितने प्रैक्टिस करेंगे, चीज़ें आपके देखेंगे। अगर आपके बहुत ही ज़्यादा समस्या है, बहुत ज़्यादा गंभीर समस्या से परेशान है, तो आप इसे करेंगे। कोई व्यक्ति नहीं मानते हैं तो आप नहीं भी कर सकते हैं, बट आपको लगता है कि करने से हमारी समस्याएं का समाधान होगी, अगर आपका बिलीफ सिस्टम करता है तो इन चीज़ों को ज़रूर करें। अगर आपके स्वास्थ्य अच्छा नहीं है तो आप बैठे बेड पर हैं या चेयर पर हैं या बैठे हुए हैं, आप बैठे बैठे भी कर सकते हैं। आपको झुकने में प्रॉब्लम है, आपको कमर में दर्द है, तो आप बैठे बैठे भी आप 7 बार इन चीज़ों को प्रक्रिया पैर से सर पर आप ला सकते हैं, 4 बार, 4 और 3 बार सर से नीचे पैर की ओर भी जा सकते हैं। आप इजी वे भी कर सकते हैं, कोई इसमें कोई परेशानी वाली बातें नहीं है, आप आराम से रिलैक्स होकर करेंगे। और दोस्तों जो मैंने आपको जो चैंटिंग बताया, स्विच वर्ड बताया, इस स्विच वर्ड का आप ज़रूर से ज़रूर इस्तेमाल करें। आपके जीवन में जो भी आपके काम में रुकावट, बनता बनता काम बिगड़ जाए, काम नहीं हो पाना, काम में रुकावटें आना, आप देखेंगे कि आपकी समस्या का समाधान होना चालू हो जाएगा। तो दोस्तों अब इस चीज़ को ज़रूर करें। और मैं आप सबसे यही रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आपको हमारी ये वीडियो, ये चीज़ें अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि हमारा अगला ही वीडियो आए आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। चीज़ों ऐसे ही मैं अगला वीडियो भी आपके पास बहुत जल्द लेके आ रहा हूँ। काफ़ी ऐसी चीज़ें आपके पास यूनिक यूनिक चीज़ें लाऊंगा जो आपके काम आनेगा बिना खर्च के। इसमें कोई ज़्यादा पैसे वाली बात नहीं है, कोई ज़्यादा लंबी प्रक्रिया नहीं करना है, कोई ज़्यादा लंबा टाइम की चीज़ें नहीं, छोटी रहेगी लेकिन सटीक रहेगी, एकदम पावरफुल सोल्यूशन रहेगी एकदम। ठीक है दोस्तों, आप सभी दोस्तों को ओम शांति, धन्यवाद, ओम शांति। आप सभी वीडियो में बने रहें। आप सभी का, आप सभी दोस्तों को मैं ही तहे दिल से मैं उस ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ कि आप सभी के काम बिल्कुल बन जाए और सभी स्वस्थ रहें। आप सभी के जीवन में जो परेशानियां हैं दूर हो जाएं, ऐसा परमात्मा का आशीर्वाद और हमारा भी आपका सहयोग है। धन्यवाद दोस्तों, ओम शांति।